स्कूलों में नया श्यक्षनिक सत्र शुरू हो चुका है एक तरफ प्राइविट स्कूल के अभी भावक अपने बच्चों को नई ड्रेस, स्कूल बैग और नई किताबों के साथ स्कूल भेज रहे हैं तो दूसरी तरफ thousand बच्चे ऐसे भी हैं जो बिना नई किताबों के स्कूल जाने को मजबूर हैं आलम ये है कि स्कूल खुल गए और बच्चे भी स्कूल जाने लगे लेकिन सरकारी स्कूलों में किताबे ही नहीं पहुँचाई गई दरसल सरकारी स्कूलों के बच्चों को अभी तक किताबे नहीं मिल पाई है इन हालातों में समझा जा सकता है कि सरकारी स्कूलों में बच्चों को बढ़ाना कितना मुश्किल हो रहा होगा सरकारी स्कूल के शिक्षक भी पुरानी किताबों से ही काम चलाने की बात फिलहाल कहते नजर आई हम जो बच्चे पास आउट करके गए हैं उन बच्चों की हमने बुक्स रखवा लिए उसी से हम बच्चों का रिविजन करवा रहे हैं और वैसे तो मिसन को सीज टू करके उसका चल रहा है जो विभाग से हमें ओडर आई हैं सरकारी स्कूलों में किताबे नहीं है और अव्यवस्थाओं का भी बोल बाला है शिक्षा विभाग ने अब जाकर इन किताबों के लिए बजट जारी किया है मामले में सुबे के शिक्षा मंतरी धन सिंग रावत का भी बयान आप सुनिए इस बार किताबे जो लेट हुई ही उसका कारण यह है कि हमने अपर राजी में एक नया कामी क्या है कि जितने एडिट स्कूल है उनके चाल लाग बच्चों को भी इस बार किताबे निशुल के दी जाएंगे तो चुक कि बजट सत्री है हमारा बजट लेट हुआ इस बार और अब हमने उसके आदेश भी कर दिये हैं मुझे लगता है कि हपता दस दिन में सभी स्कूलों में अब किताबें पहुंच जाएंगे ETV भारत ने दहरादून के कई सरकारी विद्याले में पहुंच कर सीतियों को जानने की कोशिश की इस दोरान कई स्कूल ऐसे मिले जिनों ने इन कम्यों को छुपाने के लिए परमेशन जैसे अपचारिक ताओं को सामने रख दिया इधर नौनीहाल किताबों के इंतजार में बैठे हैं ऐसे में सवाल ये कि विधायकों और अपसरों के बच्चे भी अगर इनी सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे होते तो क्या वैवस्थाओं को लेकर लापरवाही इसी तरह होती ETV भारत के लिए दहरादून से नवीन उन्याल की रिपोर्ट